राधिका सेठ गोकुलदास की इकलौती बेटी थी। सेठ की करोड़ों की संपत्ति थी। सेठ ने मरने से पहले अपनी सारी संपत्ति राधिका के नाम कर दी थी और उसकी शादी मोहन से करने के बाद वे स्वर्ग सिधार गए। राधिका का पति मोहन और सास लक्ष्मी उसे सिर आंखों पर बैठा कर रखते थे। राधिका बेटी, आ तू भी हमारे साथ बैठकर खाना खा ले।
माँ ठीक ही तो कह रही हैं, आओ ना राधिका, हमारे साथ खाना खाओ।
नहीं जी, मैं आप दोनों के खाने के बाद ही खाना खाऊंगी, आप आराम से खाइए।
राधिका के पास करोड़ों की जायदाद होने के बावजूद उसे अमीर होने का जरा भी घमंड न था। वह एक संस्कारी बहू की तरह सादा जीवन जीना पसंद करती थी और मोहन और लक्ष्मी का पूरा ख्याल रखती थी। एक दिन राधिका मोहन से कहती है,
सुनिए, हमारे पास इतना पैसा होते हुए भी आप दूसरों की नौकरी क्यों करते हैं? कोई अपना बिजनेस कर लीजिए ना।
बहू ठीक कहती है बेटा मोहन, तुम कोई अच्छा सा बिजनेस क्यों नहीं कर लेते?
वो भी कर लूंगा माँ, पहले कुछ तय तो कर लूं।
राधिका और उसकी सास में बहुत गहरा प्यार था। दोनों माँ बेटी की तरह रहती थीं और साथ बैठकर खूब बातें किया करती थीं। एक दिन दोनों बात कर रही थीं कि तभी कोई बाहर से दरवाजा खटखटाता है। राधिका दरवाजा खोलती है तो सामने उनका मुंशी नारायण खड़ा होता है।
अरे मुंशी नारायण, आप आइए, कहिए इतने दिन बाद कैसे आना हुआ?
बड़ी विपदा में हूँ राधिका बेटी, बेटा बहुत बीमार है, थोड़ी मदद चाहिए।
मुंशी नारायण राधिका के पिता का मुंशी था और उनके मरने से पहले उनकी जायदाद का हिसाब किताब वही रखता था, मगर उनकी मौत के साथ ही मुंशी नारायण बेरोजगार होकर रह गया था। मुंशी राधिका के घर की सादगी देखकर हैरान रह जाता है और कहता है,
हम्म, क्या फायदा इसके पास इतनी दौलत होने का। अरे देखो तो, महल जैसी हवेली छोड़ कैसे झोपड़े जैसे घर में रहती है। यही दौलत मेरे पास होती तो ठाठ से बंगले में रहता।
अरे क्या सोचने लगे मुंशी नारायण? आ, अच्छा बताओ तो कितने पैसे चाहिए आपको?
एक लाख से कम में तो काम नहीं चल पाएगा।
ठीक है, आप अपने बेटे का इलाज करवाइए, मैं आपको पैसे दे देती हूँ।
यह कहकर राधिका मुंशी नारायण को पैसे दे देती है। मुंशी नारायण बेहद लालची और एहसान फरामोश आदमी था। शुरू से ही उसकी नजर राधिका की दौलत पर थी। उस दिन के बाद वह राधिका की दौलत पर कब्जा करने के मंसूबे बनाने लगता है और सोचता है,
अगर इस राधिका की थोड़ी सी दौलत भी मेरे हाथ लग जाए तो वारे के न्यारे हो जाएं। मैं भी अमीर बन जाऊं, अमीर।
एक दिन मुंशी नारायण को बाजार में एक ऐसी लड़की मिलती है जिसकी शक्ल हूबहू राधिका से मिलती थी। मुंशी नारायण उस लड़की को राधिका समझकर कहता है,
अरे राधिका बिटिया तुम, <laughs> तुम यहाँ क्या कर रही हो?
क्यों बे बूढ़े, सठिया वठिया गया है क्या? या बुढ़ापे में पगला गया है? तू जुगनी को राधिका काहे बोल रहा बे?
क्या क्या तुम सचमुच राधिका नहीं हो? पर लग तो हूबहू राधिका ही रही हो।
तू पिया है क्या बे? तुझे जुगनी में राधिका नजर आ रही है। चल फुट। हाँ।
जुगनी यह कह ही रही होती है कि तभी उसका पिता गंगू बंजारा वहां आ जाता है। गंगू बंजारा उसे मुंशी नारायण से बात करते देख कहता है,
अबे ये तो बता कि तू है कौन खंबा उखाड़ के?
<laughs> मैं मुंशी नारायण हूं भाई।
बापू, यह मुझे राधिका समझ रहा है।
क्यों बे, पागल की पुड़िया गटक कर आया है क्या जो तुझे जुगनी में राधिका दिखने लगी खंबा उखाड़ के, हैं?
क्या ये सच में जुगनी है?
और नहीं तो क्या, राधिका है खंबा उखाड़ के।
यह सुनकर मुंशी नारायण मन ही मन बहुत खुश हो जाता है और उसे अचानक ही राधिका की दौलत पर कब्जा करने का जरिया मिल जाता है। वह सोचने लगता है,
अगर मैं असली राधिका को गायब कर उसकी जगह इस नकली राधिका, अब मतलब जुगनी को पहुंचा दूं तो उसकी सारी दौलत मेरी हो जाएगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा।
यही सोचकर मुंशी नारायण जुगनी और उसके पिता गंगू बंजारा को इस बारे में बताते हुए कहता है,
देख लो गंगू, एक बार दौलत मेरे हाथ आ गई तो मेरे साथ साथ तुम भी हजारों छोड़ करोड़ों में खेलोगे।
बात तो मुंशी तेरी ठीक है, पर उस राधिका को रास्ते से हटाना पड़ेगा खंबा उखाड़ के।
सब्र कर गंगू, वो भी हट जाएगी रास्ते से, उसे तो मैं खत्म ही करवा दूंगा।
फिर तो समझ सारी दौलत हमारी हुई खंबा उखाड़ के।
इसके कुछ ही दिन मुंशी नारायण गंगू बंजारा की मदद से राधिका का अपहरण कर लेता है और उसे मौत के घाट उतारने के लिए एक नदी पर ले जाता है। राधिका हैरानी से पूछती है,
मुंशी नारायण, यह सब क्या है? आप मुझे जबरदस्ती यहाँ क्यों लेकर आए हैं?
क्योंकि तुझे मौत के घाट उतारना है। सोच, असली राधिका नहीं मरेगी तो नकली राधिका को उसकी जगह कैसे मिलेगी?
अबे मुंशी, अब बातों में टेम खराब मत कर, इसका जल्दी से काम तमाम कर। चलो बे, उठाकर फेंक दो नदी में खंबा उखाड़ के।
गंगू बंजारा के यह कहने पर उसके आदमी राधिका को नदी में फेंक देते हैं और उसी दिन से जुगनी राधिका बनकर मोहन के घर में प्रवेश कर जाती है। बहू, अरे ओ राधिका बहू, जरा इधर तो आना।
क्या है माँ जी, ऐसे क्यों चिल्ला रही हो? मैं बहरी हूँ क्या?
हैं राधिका बहू, ये अचानक तुम्हारी जबान को क्या हो गया?
क्यों, क्या हो गया?
तुम तो ऐसे कभी ना बोलती थी, फिर अ, अचानक इतनी कैसे बदल गई?
खैर छोड़, जा मेरे लिए चाय बना ला।
अभी लाती हूँ।
धीरे धीरे जुगनी, जो अब राधिका थी, उसका व्यवहार बिल्कुल ही बदल जाता है और वह अपनी मर्जी के काम करने लगती है। सादगी और संस्कार नए जमाने की चाल ढाल में बदल जाते हैं। वह मोहन और लक्ष्मी की परवाह करना ही छोड़ देती है। राधिका बेटी, तुम अचानक इतनी मॉडर्न कैसे हो गई? तुम तो संस्कारी बहू थी।
आग लगा संस्कारों को बुढ़िया, अब मुझे तेरे इस झोपड़े में रहना अच्छा नहीं लगता। तू अपने बेटे से कह मुझे तलाक दे दे। हाँ,
यह सुनकर तो लक्ष्मी के होश ही उड़ जाते हैं। वह आश्चर्य से कहती है, अरे तू यह क्या कह रही है बहू? इस झोंपड़े में रहने की इच्छा तो तेरी ही थी ना, फिर अचानक महलों में लौटने की कैसे सोचने लगी?
क्योंकि मुझे समझ आ गया कि तुम्हारे जैसे गरीबों के साथ रहना मेरे जैसी दौलतमंद लड़की को शोभा नहीं देता। हाँ।
यह सुनकर लक्ष्मी को बहुत दुख होता है और वह इससे आगे कुछ नहीं बोल पाती। फिर अपने बेटे को एक एक बात बताती है तो उससे राधिका पर बहुत गुस्सा आता है।
माँ, आग लगे इस घमंडी औरत की दौलत को। अब ये पहले जैसी राधिका नहीं रही। मैं इसे आज ही तलाक दे दूंगा।
नहीं बेटा, ऐसा कभी मत करना, क्योंकि मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है।
पर क्यों माँ?
मुझे पूरा विश्वास है कि यह मेरी राधिका नहीं हो सकती, उसकी शक्ल में कोई और है। हाँ,
लग तो मुझे भी यही रहा है, पर करूं क्या?
करना क्या है, इसकी असलियत का पता लगा बेटा। राधिका यानी जुगनी छिपकर उनकी बातें सुन लेती है और उसके मन में भेद खुलने का डर पैदा हो जाता है। वह तुरंत मुंशी नारायण और गंगू बंजारा से मिलकर सारी बात बताती है।
लगता है उन दोनों को भी राधिका के पास पहुंचाने का समय आ गया है। उन्हें मारकर ही दौलत राधिका मतलब जुगनी के हाथ आएगी।
मुंशी, तुमने बिल्कुल सही बोला, खंबा उखाड़ के।
एक दिन मोहन घर आता है तो देखता है कि उसकी माँ रस्सियों से बंधी हुई है और राधिका मुंशी नारायण और गंगू बंजारा के साथ बातें कर रही है। मोहन को देखते ही राधिका हंसने लगती है और कहती है,
<laughs> पधारिए पधारिए सैया जी, तुम्हारा ही इंतजार था। <laughs>
राधिका, ये सब क्या हो रहा है? तुमने मेरी मां को रस्सियों से क्यों बांधा है?
मैं कहती थी ना बेटा कि यह हमारी राधिका नहीं हो सकती, यह जरूर कोई और है।
चुप कर बुढ़िया, मैं राधिका नहीं हूं तो बता फिर राधिका कौन है? हाँ,
राधिका यानी जुगनी यह कह ही रही होती है कि तभी असली राधिका पुलिस को लेकर वहां पहुंच जाती है और कहती है,
असली राधिका मैं हूँ। माँ जी, इन लोगों ने मुझे मारने के लिए नदी में फेंक दिया था, पर कुछ मछुआरों ने मुझे बचा लिया।
यह सुनकर मोहन और लक्ष्मी तो अवाक ही रह जाते हैं और उनको सच्चाई समझते देर नहीं लगती। पुलिस जुगनी, मुंशी नारायण और गंगू बंजारा को पकड़कर जेल में डाल देती है और लक्ष्मी को फिर से अपनी असली संस्कारी बहू राधिका मिल जाती है। दिनेश के माता-पिता तो उसके बचपन में ही गुजर गए थे, मगर एक छोटी बहन थी जिसका नाम लक्ष्मी था। लक्ष्मी की उम्र शादी के लायक हो चुकी थी और वह गांव में ही एक बुटीक चलाती थी। लक्ष्मी एक से एक डिजाइनर सूट बनाती थी और इसीलिए गांव की औरतों के लिए वह किसी फैशन डिजाइनर से कम न थी। राधिका ने कहा,
लक्ष्मी दीदी, नाप जरा अच्छे से लेना और पंजाबी सलवार सूट बनाना। तू चिंता ना कर राधिका, ऐसा पंजाबी सलवार सूट बनाऊंगी कि तू पहनेगी तो खुशी से झूम उठेगी। हाँ, वो तो मुझे तुम पर भरोसा है दीदी, तो फिर चिंता क्यों?
लक्ष्मी दर्जी का काम करती थी तो दिनेश गांव के जमींदार सज्जन सिंह के यहाँ नौकरी करता था। जमींदार सज्जन सिंह और उसकी पत्नी शारदा दोनों ही दिनेश पर पूरा भरोसा करते थे और उसे अपने बेटे जैसा मानते थे। जमींदार की इकलौती बेटी पद्मा की शादी होने वाली थी, इसीलिए सज्जन सिंह और शारदा के साथ-साथ दिनेश भी शादी की तैयारियों में व्यस्त था। शारदा ने कहा,
पद्मा के लिए कपड़े बनाने की जिम्मेदारी तो लक्ष्मी को ही दूंगी।
अरे भाई वो तो ठीक है, पर एक बार पद्मा से भी तो पूछ लो, वो क्या चाहती है।
चाचा जी ठीक कह रहे हैं, एक बार पद्मा बहन से पूछ लीजिए चाची जी।
इसमें पूछना क्या है, लक्ष्मी जैसे डिजाइनर सूट तो शहर में भी कोई टेलर नहीं सिल सकता। मैं अपने लिए सारे सूट लक्ष्मी से ही सिलवाऊंगी।
शादी हो या कोई अन्य तीज त्योहार, गांव की सभी औरतें और लड़कियां अपने लिए सूट सिलवाने लक्ष्मी के पास ही आती थीं। एक दिन शारदा भी पद्मा को साथ लेकर लक्ष्मी के बुटीक पर आती है और कहती है,
देख पद्मा बेटी, तुझे जैसे भी सूट सलवार या कुछ और सिलवाना हो लक्ष्मी को बता दे, बाद में मत कहना कि कोई कमी रह गई। लक्ष्मी के रहते तो कोई कमी रह ही नहीं सकती माँ।
पद्मा के लिए तो मैं ऐसे डिजाइनर सूट बनाऊंगी चाची कि दूल्हे राजा देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे।
बस कर मैडम, ऐसे डिजाइनर सूट भी मत सिल देना कि दूल्हे राजा दुल्हन को छोड़ सूट सिलने वाले के ही पीछे पड़ जाएं। <laughs> देख लेना, ऐसा ही होगा। <laughs>
यह कहकर लक्ष्मी और पद्मा दोनों हंसने लगती हैं और उन्हें यूं हंसते देख शारदा कहती है, अरे अब बस भी करो, ये मजाक का समय नहीं है, घर में बहुत काम है। लक्ष्मी बेटी, तुम इसका नाप लो और हमें जाने दो।
पद्मा का नाप तो मैं कई बार ले चुकी हूँ चाची, अब भला नाप लेने की क्या जरूरत है।
तो ठीक है बेटी, हम चलती हैं, सब कपड़े समय पर सिल देना।
ठीक है चाची।
दिनेश की तरह लक्ष्मी भी जमींदार और जमींदारनी का बहुत आदर करती थी। पद्मा से भी उसका एक अच्छी सहेली जैसा ही नाता था। दोनों अक्सर घुल मिलकर रहती थीं और खूब बातें करती थीं। इसीलिए लक्ष्मी उसके लिए बड़े ही मन से कपड़े बनाने लगती है। लक्ष्मी को इतनी लगन से कपड़े बनाते देख दिनेश कहता है,
अब तो तुम्हारा ध्यान बस पद्मा के कपड़ों पर ही लगा है।
हाँ भैया, पद्मा मेरी सहेली जैसी है, उसको दुल्हन बनते देख मन में कुछ अजीब सी खुशी हो रही है।
क्या खुद दुल्हन बनने का मन नहीं करता तेरा?
यह कहकर दिनेश उदास हो जाता है और लक्ष्मी उसकी तरफ देखते हुए कहती है,
भैया अचानक इस तरह उदास क्यों हो गए?
पद्मा की शादी हो रही है, तुम्हारी शादी भी हो जानी चाहिए। तुम्हें दुल्हन के रूप में देखने की बड़ी इच्छा है।
भैया पहले घर में भाभी ले आओ, जब तक घर में भाभी नहीं आती ना, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। हाँ।
यह सुनकर दिनेश चुप हो जाता है और कुछ दिन बाद पद्मा की शादी का दिन आ जाता है। द्वार पर बारात आ जाती है और पद्मा सज संवर कर दुल्हन बन जाती है। पद्मा अकेली बैठी मन ही मन मुस्कुरा रही होती है कि तभी एक बालक हाथ में केला लिए उसके पास आता है और पूछता है,
दीदी दीदी केला खाओगी?
नहीं मुन्ना, तुम खा लो।
ठीक है दीदी, मैं खा लेता हूँ।
वह बालक केला खाते हुए वहां से चला जाता है और जाते जाते केले का छिलका फर्श पर फेंक जाता है। फिर कुछ देर बाद पद्मा बाथरूम जाती है तो अचानक ही उसका पैर केले के छिलके पर पड़ जाता है। वह फिसलकर गिर पड़ती है और उसका सिर दीवार से जा टकराता है। सिर से लहू बहने लगता है और वह बेहोश हो जाती है। उसी समय सज्जन सिंह शारदा से कहता है,
अरे भाग्यवान, जरा जाकर तो देखो पद्मा तैयार हुई कि नहीं।
आ, आप यहां संभालो, मैं अभी जाकर देखती हूँ। यह कहकर शारदा जैसे ही पद्मा के कक्ष में जाती है, बेहोश पद्मा को देख उसका कलेजा फट पड़ता है। उसकी सांसें अटक आती हैं और वह जोर से चीख उठती है, अजी सुनो, जल्दी आओ, देखो हमारी पद्मा को क्या हो गया। पद्मा, बेटी पद्मा।
शारदा की चीख सुनकर जमींदार और दिनेश सभी दौड़ते हुए आते हैं। घायल पद्मा को बेहोश देख जमींदार भी रो उठता है और पद्मा को लेकर तुरंत अस्पताल पहुंचता है। मगर अस्पताल पहुंचते ही पद्मा की मौत हो जाती है। डॉक्टर ने कहा,
देखिए, लड़की मर चुकी है, अब हम कुछ नहीं कर सकते जमींदार जी।
शारदा दुखी होकर बोली, हाय मेरी बच्ची, सुहागन बनने से पहले ही चल बसी। हे भगवान, मेरी बच्ची के साथ ऐसा क्यों किया?
शारदा शारदा चुप करो। अरे अब रोने का नहीं बल्कि इज्जत बचाने का समय है। गांव से बिना दुल्हन के बारात वापस लौटेगी तो क्या इज्जत रह जाएगी हमारी?
पद्मा की चिता में आग देने के साथ ही दूल्हे का पिता बारात को वापस लेकर जाने लगता है।
देखिए, हमें आपसे पूरी हमदर्दी है, मगर अब बारात वापस ले जाने के सिवा कोई और चारा भी तो नहीं है।
गांव से बारात बिना दुल्हन के वापस जाएगी तो हमारी क्या इज्जत रह जाएगी?
पर दुल्हन तो भगवान को प्यारी हो गई।
अरे गांव में और भी तो लड़कियां हैं, क्या पद्मा की जगह लक्ष्मी को दुल्हन स्वीकार नहीं कर सकते? लड़की गरीब है पर
पर हमारी अपनी बेटी जैसी है। यह सुनकर दिनेश चौंक सा जाता है और सज्जन सिंह और शारदा से कहता है,
आप ये क्या कह रहे हैं? मुझ गरीब की बहन इतने अमीर खानदान की बहू कैसे बन सकती है?
क्यों नहीं बन सकती? हमारी लक्ष्मी में क्या कमी है? रूपवती है और गुणवती है, वो भी तो हमारी बेटी है।
यह सुनकर दूल्हे का पिता कहता है,
देखिए, इस बात से मुझे तो कोई इनकार नहीं, मगर दूल्हा ना माना तो मैं कुछ नहीं कर सकता।
अरे आप एक बार पूछ कर तो देखिए।
इससे पहले कि दूल्हे का पिता कुछ कहता, दूल्हा खुद उनके पास आकर कहता है,
देखिए, आपकी और आपके गांव की इज्जत के सामने अमीरी गरीबी कोई मायने नहीं रखती। मैं लक्ष्मी को अपनी दुल्हन स्वीकार करने के लिए तैयार हूं, मगर
मगर क्या बेटा?
मगर वो मुझे पसंद आए तो। लड़की भले गरीब हो मगर सुंदर और गुणवती होनी चाहिए।
फिर तो समझो बात बन गई। अरे हमारी लक्ष्मी में तो रूप और गुणों की कोई कमी ही नहीं है।
सज्जन सिंह लक्ष्मी को दिखाता है तो दूल्हा उसे तुरंत पसंद कर लेता है और फिर पद्मा की जगह लक्ष्मी दुल्हन बनकर सात फेरे लेती है। किसी ने सच ही कहा है कि जोड़ियां ऊपर से ही बनकर आती हैं। भगवान जिसके नसीब में जिसका साथ लिखता है उसे वही जीवन साथी मिलता है।